भोटा पीएचसी हॉस्पिटल में लैब टैक्निशियन राज महाजन की अगुवाई में 17 लोगों के रैपिड एंटीजन टेस्ट लिए गए, जिन सभी की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। ये सभी लोग भोटा राधास्वामी चैरिटेबल हॉस्पिटल में अपनी आँखों के ऑपरेशन के लिए आए हुए थे। राधास्वामी हॉस्पिटल के प्रशासक डॉक्टर बेली राम का कहना है कि आँखों के ऑपरेशन से पहले सभी मरीज अपना कोविड टेस्ट करवाना अनिवार्य होगा। वहीं इसके अलावा आज राधास्वामी चैरिटेबल हॉस्पिटल में कोरोना वैक्सीन का दूसरे चरण का टीका राधास्वामी हॉस्पिटल के लगभग चिकित्सकों, कर्मचारियों व स्टाफ के पचासी सदस्यों को लगाया गया। वहीं मंगलवार के दिन भी राधास्वामी हॉस्पिटल में अठासी कर्मचारियों को कोविड वैक्सीन का दूसरे चरण का टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी राधास्वामी हॉस्पिटल के प्रशासक बेली राम ने दी।